कोडोना वायरस की एकाद वैक्सीन से कुछ लोगों को दुरलब बलड क्लॉट के दिखकर सामने आई है यानि उनके शरीर में खून के ठक्के जम गए हैं जिसे लेकर दुनिया भर में काफी बवाल हुआ वैक्सीन पर कुछ दिनों के लिए अस्थाई रोक लगा दी गई है लेकिन अब बैग्यानिक इस पहली को सुल जाने के करीब पहुँच चुके हैं कम से कम जर्मनी के बैग्यानिक का ये दावा है कि उन्होंने उस चैन डियक्सन का पता लगा लिया है जिसकी वज़शे शरीर में खून के ठक्के जम रहे थे जॉंसन और इस्ट्राजेनिक की वैक्सिन लेने के बाद कुछ जगों पर बलड क्लॉट के मामले सामने आये थे यूनिवर्सेटी हॉस्पीटल ग्रिफ वाल्ड में इंस्ट्यूट ऑफ इम्म्यून लॉजी एंड ट्रांस्फ्यूजन मेडिसीन के परमुक डॉक्टर अद्रियास ग्रीनेचर और उनके टी झाल